डिकोड हुआ हुआ साइफर Pakistan से लीक हुआ है और अकॉर्डिंग टू इंटरसेप्ट ये मिलिट्री के किसी बंदे ने उनको लीक करके दिया है और वो इंटरसेप्ट ने जो है वो शाया की है। वो कहते हैं कि डोनाल्ड लू ने सबसे पहले तो एम्बेसडर को यह कहा कि जो Pakistan की यूक्रेन के ऊपर एग्रेसिवली न्यूट्रल पॉलिसी है, ये बड़ा इंटरेस्टिंग वर्ड है कि Pakistan न्यूट्रल भी रहे तो उसको अग्रेसिव कहा जा रहा था America की तरफ से, हालांकि न्यूट्रलिटी कभी भी अग्रेसिव नहीं होती। बहरहाल उन्होंने कहा और ये सिर्फ Imran खान की पॉलिसी है, ये पाकिस्तानी फौज, पाकिस्तानी फॉरेन ऑफिस और ये किसी की नहीं। ये डोनाल्ड लू कह रहा है पाकिस्तानी एम्बेसडर को कि हमने अपनी तहकीक की है और हमारे हिसाब से ये सिर्फ Imran खान की पॉलिसी है और यूएस और यूरोप जो है वो इसके ऊपर बड़े नाराज हैं, उनके सीरियस कंसर्न्स हैं और आने वाले वक्त में भी बड़े सीरियस कंसर्न्स हमें नजर आ रहे हैं और ये सब कुछ Imran खान कर रहा है, ये उसकी पॉलिसी है और दौरा जो उसने किया था मॉस्को का वो भी उसकी अपनी ही पॉलिसी थी, वो उसने खुद से ही वो दौरा बनाया था, वो खुद ही जाना चाहता था और कोई नहीं जाना चाहता। कि क्यों America सोचता है कि ये सिर्फ Imran खान की पॉलिसी थी, क्यों America ये सोचता है कि ये किसी और की पॉलिसी नहीं थी, ये Imran खान की ही अकेले की खालिस्तान पॉलिसी थी। इस पर Imran खान साहब कह चुके हैं कि जनरल बाजवा, Imran खान के मुताबिक जनरल बाजवा जो हैं वो यूएसए को रॉन्गली फीड करते रहे, Imran खान के खिलाफ काम करते रहे और उन्होंने यहां पर लोग हायर किए हुए थे, डॉलर देकर पैसे हायर, बंदे हायर किए हुए थे जिनके थ्रू वो America के अंदर मिस इंफॉर्मेशन Imran खान की हुकूमत के खिलाफ फैलाते रहे और यहां पर यह बताने की कोशिश करते रहे कि मैं या मिलिट्री आपके खिलाफ नहीं है America के, हम तो आपके साथ चलना चाहते हैं, Imran खान आपके खिलाफ है, ये Imran खान साहब समझते हैं और उन्होंने इसका इजहार भी कई दफा किया है। बहरहाल जो एम्बेसडर असद कहते हैं वो लिखते हैं फॉरेन ऑफिस को और फिर उन्होंने दूसरा एतराज किया कि पाकिस्तानी जो Imran खान है उन्होंने एक पब्लिक गैदरिंग में, एक इज्तिमा में, एक जलसे में कह दिया हम कोई गुलाम हैं जो आपसे पूछ के करें जो आपने करना है, हम अपनी मर्जी खुद करेंगे, हम अपने मुल्क की इंडिपेंडेंट पॉलिसी लेंगे। ये भी डोनाल्ड लू ने बड़ा सख्त कंसर्न इसके ऊपर शो किया, जिसके जवाब में असद मजीद की जगह पर कोई और होता, शायद मरहूम जनरल परवेज मुशर्रफ होते माजरत के साथ तो लेट जाते। असद मजीद ने तगड़े तरीके से आगे से ये कहा कि हजूर ऐसा नहीं है, Pakistan कभी भी फॉरेन पॉलिसी के काम जो है वो पब्लिक के अंदर नहीं करता, Pakistan बहुत सीरियस मुल्क है। हमारे वजीर आजम को ये स्टांस इसलिए लेना पड़ा कि जो यूरोपियन एम्बेसडर थे इस्लामाबाद के अंदर, उन्होंने तमाम सफारती आदाब को बालाए ताक रखते हुए, एक तरफ रखते हुए, सफारती आदाब की खिलाफ वर्जी करते हुए एक पब्लिक लेटर इशू कर दिया कि Pakistan को रशिया की मुखालफत करनी चाहिए यूक्रेन के हमले के ऊपर। इसलिए हमारा वजीर आजम होता या भले America का या किसी और मुल्क का होता, इन हालात में उसे पब्लिक में जाके अपना स्टांस देना पड़ना था। तो वजीर आजम साहब ने यह जो कहा कि हम कोई गुलाम है, हमने अपनी पब्लिक पॉलिसी रखनी है, ये वजीर आजम का शौक नहीं था अवाम के साथ बात करने का, ये यूरोपियन एम्बेसडर ने सफारती आदाब की खिलाफ वर्जी की इसलिए किया। अगली बात असद मजीद बताते हैं कि उन्होंने पूछा कि क्या ये जो आपको गुस्सा है डोनाल्ड लू साहब, जो आप अपनी इतना ज्यादा आप परेशानी का America की तरफ से इजहार कर रहे हैं, ये जो हमने न्यूट्रलिटी रखी है वोट यूएनजीए के अंदर हमने वोट नहीं दिया उसकी वजह से है? तो उसके जवाब में उन्होंने कहा कि नहीं, ये जो प्राइम मिनिस्टर ने मॉस्को का विजिट किया है, रूस का विजिट किया है, ये उसकी वजह से है। फिर आगे असद मजीद कहते हैं कि मुझे डोनाल्ड लू ने यह कहा कि सात मार्च को हो रही है, अभी टेबल नहीं हुई नो कॉन्फिडेंस मोशन। आप देखिए ये सात मार्च 2022 को डोनाल्ड लू कह रहे हैं असद मजीद को कि असद मजीद साहब अगर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है वो Imran खान के खिलाफ जो आ रहा है वो अगर कामयाब हो गया, सक्सीड हो गया, तो सारा कुछ माफ तो ये जो रशिया का विजिट हुआ है, ये जो हमारा गुस्सा है, ये जो हम परेशान हैं, सब माफ। आपको आम माफी का ऐलान Pakistan के लिए America करेगा वाशिंगटन में, क्योंकि रशिया का जो दौरा है उसको इस तरीके से देखा जा रहा है कि ये Imran खान कर रहा है, Pakistan में और किसी का कसूर नहीं है। लेकिन आगे वो कहता है अदरवाइज ਜੇ ਇੰਜ ਨਾ ਹੋਇਆ I think it will be tough going ahead. ਇਹਦਾ ਪੰਜਾਬੀ ਤਰਜਮਾ ਇਹ ਹੋਏਗਾ ਕਿ ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਤੁੰਨ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿਆਂਗੇ, माजरत, या इसका उर्दू में तर्जमा होगा कि फिर आपके लिए बड़े सख्त हालात होंगे आगे। उसके बाद वो कहते हैं मैं कुछ खास नहीं कह सकता कि यूरोप वाले क्या करेंगे, किस तरीके से रिएक्ट करेंगे, पर मुझे लगता है वो भी हमारी तरह ही रिएक्ट करेंगे। आप माई बाप हैं पूरी दुनिया के, आप ही की तरह उन्होंने रिएक्ट करना, उनकी क्या मजाल है बेचारों की किसी और तरह से रिएक्ट करें। और उसके बाद उन्होंने कहा, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੂਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਾਲ ਦੱਸ ਰਿਹਾ, ਅਗਰ Imran ਖਾਨ ਹੀ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਰਿਹਾ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਕੱਲਾ ਕਰ ਦਿਆਂਗੇ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ, ਨਾ America ਤੋਂ ਨਾ ਯੂਰਪ ਤੋਂ। ਦੂਜੇ ਲਫ਼ਜ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੀ ਕਹਿਣ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੈ, प्राइम मिनिस्टर का मतलब फिर ਤੁਹਾਡਾ Pakistan कंट्री हो गई ना। सो डोनाल्ड लू बता रहा है कि अगर वो बाहर ना निकला वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से तो फिर आइसोलेशन में चला जाएगा Imran खान, कोई एंगेज नहीं करेगा। दूसरे लफ्जों में Pakistan वाज़ेह तौर पर बता दिया कि आपका अंजाम क्या होने वाला है। इसके जवाब में जो है वो असद मजीद कहता है कि मास्को का जो विजिट था हजूर, वो Imran खान का अकेले का फैसला नहीं था, वो सारे इदारों की उसमें फीडबैक थी। आगे अफगानिस्तान के हालात आपको पता है, America वहां से निकल रहा है और निकल गया है। इन हालात के अंदर अफगानिस्तान में अमन की बहुत जरूरत है, जिस वजह से रूस एक मेजर प्लेयर है। हम रूस के साथ, क्योंकि हमारी आपकी वजह से दहाइयों से हम America के साथ थे और रूस के साथ हमारी मुखालफत थी। अब उन हालात के अंदर जब America वहां से निकल गया है तो हम रूस के साथ अपनी बातचीत के दरवाजे खोलना चाहते हैं ताकि अफगानिस्तान के मैटर के अंदर हम जो वहां की प्लेयर हैं उन्हें कॉन्फिडेंस में ले सकें। तो ये अकेले Imran खान का ये मामला नहीं है, ये सबका इकट्ठे मामला है। साथ असद मजीद ये भी कहता है जस्टिफाई करने के लिए कि ਕੱਲਾ Imran ਖਾਨ तो ਨਹੀਂ ਸੀ ਗਿਆ ਹਜ਼ੂਰ, ठीक है Imran खान ਮਾੜੇ ਮੁਲਕ ਦਾ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਚੌਧਰੀ ਹੋ, लेकिन वहां पर तो यूरोप के दूसरे मुल्कों के भी जो है उन दिनों में लोगों ने विजिट किया रशिया को। तो उस पर डोनाल्ड लू कहता है कि नहीं नहीं, इन दो चीजों को आप कंपेयर ना करें, वो जो दूसरे लोग थे वो तमाम के तमाम गए थे सुलह कराने यूक्रेन की और रशिया की, आपका दौरा जो है वो खालिस्तान जो है रशिया का था, बायलेटरल था, जिस पर फिर असद मजीद आपका एम्बेसडर दोबारा लेटता नहीं है, दोबारा खड़ा होकर डोनाल्ड डोनाल्ड लू को कहता है कि लेकिन मेरा वजीर आजम जो वहां गया था वो तो यूक्रेन पर हमला होने से पहले गया था, और दूसरी बात यह कि उसने तो वहां रशिया के अंदर खड़े होकर कहा था कि मैं कभी जंगों को सपोर्ट नहीं करता। Imran खान ने तो हमेशा कहा कि पीस को चांस मिलना चाहिए, जंग को मैं सपोर्ट नहीं करता, तो फिर आप ये कैसे कह सकते हैं? उसके जवाब के अंदर जो डोनाल्ड लू हैं वो उनको इसका कोई जवाब नहीं देते, बात बदल देते हैं। और साथ असद मजीद ये भी कहते हैं कि हजूर हमारे से तो आप चाहते हैं कि हम बिल्कुल खड़े हो जाए America के साथ और रशिया के खिलाफ बयान दे दें, और इंडिया से आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर रहे। हिंदुस्तान के साथ वो वो भी तो यही बयान दे रहे हैं जो हम दे रहे हैं, वो भी तो यूक्रेन के मामले में जो है वो बिल्कुल मोहतात हुए हुए हैं, ना वो रशिया की तरफ जा रहे हैं ना आपकी तरफ, वो भी अपना इंडिपेंडेंट स्टांस रख रहे हैं, न्यूट्रल रह रहे हैं, उन पर आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। उस पर डोनाल्ड लू साहब मखमसे से होकर कोई खास जवाब नहीं देते और कहते हैं कि इंडिया के मामला को हम जो है ना वो देखते हैं चाइना के परस्पेक्टिव से, और इंडिया के स्टूडेंट जब वहां से निकल जाएंगे तो हमें उम्मीद है कि इंडिया खुलकर आ जाएगा यूक्रेन के खिलाफ, जो कि आज के दिन तक नहीं आया। This point is also to be noted. उसके बाद असद मजीद ਜਿਹੜਾ ਪੁੱਤਰ ਹੱਟਾਂ ਤੇ ਨਹੀਂ ਵਿਕਦਾ, वो डोनाल्ड लू से पूछता है, ये जो कुछ हुआ मैंने आपको बताया है कि ये प्राइम मिनिस्टर का अकेले का नहीं था और प्राइम मिनिस्टर ऐसा कुछ नहीं चाहते, ये सबसे मशवरा करके एक लंबी, डोनाल्ड लू कहता है कि ये जो ओलंपिक्स हुआ था ना बीजिंग में, वहां प्राइम मिनिस्टर Imran खान और पुतिन की मिलने की कोशिश हुई थी जो नाकाम हुई, और उसके बाद ये जो है प्राइम मिनिस्टर Imran खान ने ये दौरा किया। तो उस पर असद मजीद कहता है कि नहीं, ऐसा नहीं है, ये कई सालों से हम इसे प्लान कर रहे थे और ये दौरा प्राइम मिनिस्टर Imran खान ने नहीं प्लान किया, सबने मिलकर किया है। उसके बाद डोनाल्ड लू है वो उनको कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी देता है। ਮੀਨ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਅਗਰ ਤੇ Imran ਖਾਨ ਨੂੰ ਹਟਾ ਦਿਓਗੇ ਤੇ ਸਭ ਕੁਝ ਮਾਫ ਹੋ ਜਾਏਗਾ, ਇਨਾਮ ਮਿਲੇਗਾ, ਤੇ ਜੇ ਨਹੀਂ ਹਟਾਓਗੇ ਫਿਰ ਤੁੰਨ ਕੇ ਰੱਖ ਦਿਆਂਗੇ, ਫਿਰ ਲਾਠੀਆਂ ਪੈਣਗੀਆਂ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਸੋ कैरेट एंड स्टिक जिसे कहते हैं, धमकी भी देता है और साथ इनाम की पेशकश भी करता है। ये अखबार लिख रहा है, मैं नहीं कह रहा, ये इंटरसेप्ट कह रहा है कि स्टेट डिपार्टमेंट की ये पॉलिसी थी। उसके बाद जो असद मजीद है वो पूछते हैं कि अच्छा चलें, मेरी मेरा ख्याल है कि जो मैंने आपको एक्सप्लेन किया है उससे कोई ना कोई चीजें आप वाज़ेह हो गई होंगी, और ये जो प्राइम मिनिस्टर ने दौरा रशिया का किया, आपको पता है कि हम तो यूक्रेन की जंग को सपोर्ट नहीं करते, हम न्यूट्रल हैं, तो अब आपके खदशात जो हैं वो थोड़े कम हुए होंगे। उस पर डोनाल्ड लू कहता है बिल्कुल भी नहीं, डेंट पड़ चुका है, ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਚਿੱਬ ਪੈ ਗਿਆ, ਸਾਡੇ ਤੁਹਾਡੇ ਰਿਲੇਸ਼ਨਸ਼ਿਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਰਾੜ ਪੈ ਗਈ ਹੈ। अब ये Imran खान जाएगा ही तो मामला ठीक होता मुझे नजर आ रहा है, अगर वो रुका तो फिर देखेंगे, फिर हमें शायद ये बड़ा हेड ऑन मीन ਫਿਰ ਢੁੱਡਾਂ ਵੱਜਣਗੀਆਂ, ਪੰਜਾਬੀ ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਸਿਰ ਨਾਲ ਸਿਰ ਵੱਜੇਗਾ, फिर हम अपना ये जो पॉइंट ऑफ व्यू है इसको बड़े खुले तरीके से हेड ऑन कोलिजन होगी, हेड ऑन हम आपके साथ टेक करेंगे इस सारे पॉइंट ऑफ व्यू को साथ। अब असद मजीद साहब जो हैं उसके बाद क्योंकि वो एक बहुत ही सीनियर डिप्लोमेट थे, आजकल वो सेक्रेटरी खारजा हैं Pakistan के, वो इसके ऊपर फिर अपनी असेसमेंट देते हैं। ये तमाम केबल जो भेजते हैं वो इसके ऊपर एक असेसमेंट भी नीचे अपनी देते हैं। वो कहते हैं कि ये जो इतना खुलेआम, जिसे आप उर्दू में कहते हैं कि बाजू ऊपर करके दोनों खुली धमकी दी है डोनाल्ड लू साहब ने, ये किसी भी सूरत America के जो हाईएस्ट ऑफिस व्हाइट हाउस है उसकी अप्रूवल के बगैर नहीं दी। इसका मतलब है कि एक इस लेवल का जो ऑफिसर या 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 रिप्रेजेंटेटिव है America के वजारत खारजा का, वो कभी भी इतनी सख्त जुबान और इतना आउटराइटली Pakistan के जो मामलात हैं, अंदरूनी मामलात हैं, उनके अंदर वो इंटरफेयर नहीं कर सकता। वोट ऑफ कॉन्फिडेंस हो या प्राइम मिनिस्टर को हटा दें तो माफी मिल जाएगी, नहीं हटाएं तो नहीं मिलेगी, ये बातें वो नहीं कर सकता जब तक व्हाइट हाउस का आशीर्वाद अप्रूवल उसके पास ना हो। उसने फिर आखिरी लाइन ये भी लिखी कि ये क्योंकि मामला थोड़ा सा खराब है इसलिए मेरे ख्याल में आपको फौरी तौर पर जो अमरीकी एम्बेसी का वहां पर हाईएस्ट रिप्रेजेंटेटिव है, एम्बेसडर तो उन दिनों था नहीं, उनको बुला के वार्निंग दी जाए, डिमार्श किया जाए, नापसंदीदगी का इजहार किया जाए कि America Pakistan के अंदरूनी मामलात के अंदर सफारती मुदाखलत हो रही है। ये असद मजीद भेजते हैं। अब यहां से आगे से मेरा एनालिसिस शुरू होता है। ये अखबार में आज स्टोरी फाड़ी है, अब आगे से मैं आपको बताता हूं। जब ये पहुंचता है तो ये मैं आपको वो स्टोरी बता रहा हूं जिसका मुझे पता है। ये Imran खान साहब से छुपा लिया जाता है, ये शाह महमूद कुरैशी साहब से छुपा लिया जाता है, फिर शाह महमूद साहब को टिप करता है, मुझे नहीं पता वॉशिंगटन से कौन करता है, शाह महमूद साहब को वॉशिंगटन से एम्बेसी से कोई बताता है कि हमने कुछ भेजा था, वो आपने पढ़ा है, कहते हैं क्या भेजा था, मेरी नजर से तो नहीं गुजरा। तो फिर वो बड़ी मुश्किल से उस वक्त के सेक्रेटरी खारजा से वो साइफर साइफर निकलवाते हैं। जब वो साइफर निकलवाते हैं तो वो भागते हुए Imran खान के पास पहुंचते हैं। Imran खान देखते हैं तो वो कामरा के अंदर जहां पर एयरफोर्स के जहाजों की एक नुमाइश थी जो चाइना से लिए गए थे, वहां वो जनरल बाजवा से बात करते हैं। जनरल बाजवा जो है वो कहते हैं कि अभी इसको रहने दें, जो एक अभी हमारे यहाँ एक इस्लामी कॉन्फ्रेंस हो रही है टुवर्ड्स बीस और पच्चीस के दरमियान में मार्च के, उसको हो लेने दें, उसके बाद इस पर बात करेंगे। सत्ताईस मार्च को फिर Imran खान जब देखते हैं कि इसमें तो बाजवा साहब खुद ही मिले हुए हैं, इनसे क्या बात करनी है और क्या पूछना है, तो वो फिर रावलपिंडी के अंदर एक इस्लामाबाद के अंदर ही परेड ग्राउंड में जलसे के अंदर वो कागज लहराते हैं और कहते हैं Imran खान ने कागज लहराया, बहुत बुरा किया। उन्होंने जो अकलमंदी की वो उन्होंने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की मीटिंग बुलाई जिसमें तीनों आर्मी चीफ होते हैं, चेयरमैन ज्वाइंट होता है, आपका फॉरेन मिनिस्टर है, आपके दूसरे की मिनिस्टर हैं, प्राइम मिनिस्टर बैठते हैं। वहां पर इसको सामने रखा जाता है और पूछा जाता है कि हजूर ये क्या है, मुदाखलत है या साजिश है। वहां माना जाता है कि ये तो बहुत बुरी जुबान इस्तेमाल हुई है, जनरल बाजवा साहब भी मानते हैं, सारे मानते हैं। और जो असद मजीद उसकी जो रिकमेंडेशन होती है कि डिमार्श किया जाए, वो डिमार्श किया जाता है। Imran खान को पता होता है कि कल को इस बात को इसके खिलाफ इस्तेमाल किया जाना है। वो कैबिनेट की आखिरी दिन मीटिंग करता है, इस साइफर को डी क्लासीफाई करता है, उसके बाद इसे कैबिनेट के सामने रखता है, उसके बाद इसी साइफर को जो पार्लियामेंट है उसको ब्रीफिंग इन कैमरा दी जाती है, फिर इसी साइफर को आपका जो स्पीकर है, डिप्टी स्पीकर, उसके थ्रू सुप्रीम कोर्ट को भेजा जाता है। और ये तमाम काम Imran खान अपने जाने से पहले पहले कर देता है। ना करता तो कैसे मानना था किसी ने, किसी ने नहीं मानना था। बहरहाल आगे देखते हैं हुआ क्या। Imran खान करना क्या चाहता था इस सारी में? Imran खान सिर्फ वो पॉलिसी लेना चाहता था जो हिंदुस्तान ले रहा था, बांग्लादेश ले रहा था, इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी जो बांग्लादेश अपने फायदे की सोचता है, हिंदुस्तान अपने फायदे की। लेकिन आपने देखा कि अभी Imran खान दफ्तर के अंदर बैठे ही हुए थे कि जनरल बाजवा साहब ने एक कॉन्फ्रेंस में कह दिया कि हम न्यूट्रल नहीं है, हम यूक्रेन की जो इन्वेजन है उसकी सख्त मुखालफत करते हैं। जाहिर बात है Imran खान भी जंग की मुखालफत कर रहे थे और वो हमेशा करते हैं, लेकिन वो किसी मुल्क की तरफदारी नहीं करना चाहते थे, न्यूट्रल रहना चाहते थे। तो Imran खान की पॉलिसी ये थी, बाजवा साहब की पॉलिसी उससे फर्क थी। तो आपको फिर ये समझ भी आ गई होगी कि ये सारी कार्रवाई पीछे से कौन कर रहा था। अब आगे मैं बात आपको बताता हूं। अब क्योंकि Imran खान ने रस्सी डाल गया था गर्दन में, Imran खान ऐसा इंतजाम करके गया था जिससे निकल नहीं सकते थे। नेशनल सिक्योरिटी कमेटी से भी अलामिया जारी करवा चुके थे, डिमार्श भी हो चुका था, कैबिनेट में भी जा चुका था, पार्लियामेंट को ब्रीफ हो चुका था, सुप्रीम कोर्ट भी जा चुका था, अवाम से भी शेयर कर चुके थे। अब इस सारे कट्टे को बांधना था, उसको बांधने के लिए शहबाज शरीफ साहब ने नेशनल सिक्योरिटी कमेटी की जो है वो मीटिंग बुलाई। उसके अंदर असद मजीद उसको बुलाया गया, उसको पूछा कि जी ये आपने भेजा है, क्या ये सच है? उन्होंने कहा जी बिल्कुल सच है, जो मैंने सुना जो हुआ वो मैंने। उन्होंने कहा आपने ज्यादा सख्त जुबान नहीं कर दी कि इनको डिमार्श किया जाए जो आपकी असेसमेंट है। उन्होंने कहा हजूर जितना मैं समझता हूं डिप्लोमेसी को, जितना मैं Pakistan का फायदा समझता हूं एज एम्बेसडर, मैंने अपनी स्टेटमेंट दी और मैं इससे पीछे नहीं हटूंगा, इसका एक एक लफ्ज सच है और मैं इसकी पूरी ओनरशिप लेता हूं। अब पहली कोशिश तो ये थी कि असद मजीद थोड़ा सा आगे पीछे हो जाए, तो असद मजीद ने जब इनकार कर दिया और कहा कि यह सब कुछ सच है, तो फिर फरसूदा सा नया अलामिया निकाला जिसमें कहा साजिश नहीं हुई, मुदाखलत हुई है। अब इसको मैं क्या कहूं। फिर शहबाज शरीफ साहब ने पार्लियामेंट के फ्लोर के ऊपर कहा कि Pakistan के खिलाफ साजिश नहीं हुई, मुदाखलत हुई है, और यह भी कहा कि डोनाल्ड लू के जो अल्फाज थे वो इनअप्रोप्रिएट थे। आज जब ये खबर आई तो अल्लाह दी शान राणा सनाउल्लाह ने इस पर कमेंट की, राणा साहब कुछ ख्याल दा कर, ख्याल करो, ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੋਣਾ ਇੰਟਰਸੈਪਟ ਕਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਇਹੀ ਸਮਝਿਆ ਕਿ ਪੁਲਿਸ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਇੰਟਰਸੈਪਟ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰੋ, ਜਿਹੜੇ ਕੰਮੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲਾਇਆ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੱਪੜੇ ਸ਼ੱਪੜੇ ਲਾਹੋ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੁੱਟ ਸ਼ੁੱਟ ਚੜਾਓ, सो राणा साहब ने सीधा ही ट्वीट दाग, दाग दिया। उनको ये ट्वीट किसी ने लिख के दिया और उन्होंने ये इसके ऊपर स्टेटमेंट दी कि इस स्टोरी में कुछ नया नहीं है, फजूल स्टोरी इंटरसेप्ट की, कुछ नया नहीं है और पुरानी बात यह जो दोबारा हुई है तो कुछ ऐसा नया नहीं है। और साथ एक और चीज दाग दी कि अगर इसमें एक चीज इंपॉर्टेंट है कि ये साइफर जो अखबार तक पहुंचा है तो एक ही कॉपी थी जो Imran खान के पास गुम होगी, बाकी सारी तो मौजूद हैं, तो यही कॉपी वहां पहुंची है। अच्छा जी, आजकल कॉपियां सिर्फ हार्ड कॉपी पहुंचती है, ये आपके फॉरेन ऑफिस से या किसी और जगह से तस्वीर लेके फोन पे अखबार को नहीं भेजी जा सकती थी उसी पेज की। ਪਰ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੰਨਾ ਪਤਾ ਹੋਏ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤੇ ਫਿਰ ਸਾਰੀ ਮੁਸੀਬਤ ਕਿਸ ਗੱਲ ਦੀ ਸੀ। ਪਰ ਰਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਕੰਨ ਦੇ ਥੱਲੇ ਦਿੱਤੀ, वहां के एडिटर ने जवाब, मीन कान के नीचे जवाब दिया एडिटर साहब ने, और उन्होंने कहा कि हजूर अगर ये झूठी है तो फिर आपको मुसीबत क्यों पड़ी हुई है, फिर आप Imran खान पर जो सीक्रेट एक्ट क्यों लगाना चाहते हैं, आप इसको इन्वेस्टिगेट क्यों करना चाहते हैं? अगर साइफर ही झूठा है तो आप इतनी तवीलें क्यों दे रहे हैं, अब इतनी परेशानी क्यों ले रहे हैं, आप ये क्यों कह रहे हैं वहां से गायब हुआ और यहां से गायब हुआ? एक तरफ आप इसे झूठा कह रहे हैं और दूसरी तरफ से कह रहे हैं ये कॉपी वहां से गायब हुई होगी। कि आप एक बात सिर्फ इसमें यह देखिए कि Pakistan के अंदर इन्होंने किया क्या। सबसे पहले तो हुकूमती लेवल के ऊपर यहां पर किस तरीके से डिनाई किया गया स्टेट डिपार्टमेंट ने, और वहां पर वो आपने देख लिया। उसके बाद आपने देखा कि Pakistan के अंदर जो दो नंबर किस्म के सहाफती ताइफे हैं उन्होंने क्या कुछ किया। ये तवाइफ और ताइफे में फर्क होता है, ये ज़हन में रखिएगा, बाद में ये ना कह दीजिएगा मैंने तवाइफ कहा। जो ताइफे हैं मसलन सलीम साफी जैसे, उन्होंने कहा आज तक America से या किसी बैरूनी मुल्क से कोई साइफर नहीं आया किसी एम्बेसडर की तरफ से, अगर आया हो तो मैं सहाफत छोड़ दूंगा। ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣੀ, ਤੁਸੀਂ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣੀ, ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਕਦੀ ਬੇਸ਼ਰਮੀ ਛੱਡਣੀ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਮਾਜ਼ਰਤ ਦੇ ਨਾਲ ਕਦੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਗੰਦੀ ਸਹਾਫਤ ਛੱਡਣੀ ਹੈ। सो आपने नहीं छोड़ी, अब तो cipher leak हो गया, अब तो सामने आ गया। सो पहले ये कहा गया ये साइफर झूठ है, कोई साइफर है ही नहीं, सारा ड्रामा Imran खान ने खुद बनाया, इसमें कोई रियलिटी नहीं है, ये पहला नैरेटिव था। उसके बाद ये कहा गया कि साइफर है लेकिन उसमें साजिश नहीं है, मुदाखलत है, फिर वो बयानिया बनाया गया, कुछ ऐसा नहीं हुआ। फिर कहा गया, तब बाजी ने भी एक बयान दे मारा, बाजी ने कहा देखें ना Imran खान ने कितनी बड़ी ज्यादती की है, अब कोई दूसरा मुल्क हमें कभी साइफर नहीं भेजेगा। ਬਾਜੀ ਨੂੰ ਫਿਰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਪਿਆ ਕਿ ਬਾਜੀ ਇਹ ਆਪਣਾ ਮੁਲਕ ਹੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸਾਈਫਰ ਭੇਜਦਾ ਹੈ, ਮੀਨ ਆਪਣਾ ਐਮਬੈਸਡਰ ਹੀ ਭੇਜਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਹੋਰ ਨਹੀਂ ਭੇਜਦਾ। ਸੋ don't worry, ਸਾਡੇ ਐਮਬੈਸਡਰ ਹਜੇ ਵੀ ਭੇਜਦੇ ਰਹਿਣਗੇ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਸੋ ਇਹ ਬਿਆਨੀਆ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਕਿ ਕੋਈ ਸਾਈਫਰ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੈ, ये पहले बयानिया बनाया गया। फिर है साजिश नहीं थी, मुदाखलत है। और अब क्या हुआ, जब ये स्टोरी आ गई, थोड़ी देर में सोशल मीडिया के ऊपर स्क्रीनशॉट आ गए जिसमें ये नजर आया कि मौजूदा रजीम ने सहाफियों का कहा है अस्सलाम वालेकुम, ये जो इंटरसेप्ट की स्टोरी I साथ लिंक भी भेजा, इसके ऊपर आपने बात नहीं करनी, बाकी किसी पे भी नहीं करनी। मैं ऐनी शाहिद हूं कि Imran खान को भी बहुत ताकतवर हलकों ने बहुत बार कहा कि आपने साइफर पे बात नहीं करनी, आपने साइफर पे बात नहीं करनी, इस पर से रोका जा रहा था। बहरहाल ये स्टोरी I, इससे Imran खान सच्चा साबित हुआ, Imran खान का सच सबके सामने आ गया। और इस पर भी हम सबका यकीन कि अगर इंसान सच्चा हो तो फिर वो काल कोठड़ी में भी हो तो अल्लाह की ज़ात उसे जो है वो अपनी मदद भेजती है। Pakistan के जो जितने भी Pakistan के अंदर झूठ बोले गए और जितनी भी गलत बयानियां स्टेट डिपार्टमेंट के लेवल से की गई, या तो अब इन लोगों को इस साइफर को डिनाई करना पड़ना है और या फिर इन लोगों को अब मानना पड़ना है कि कौम को कितना बेवकूफ बनाया। वाशिंगटन के अंदर अब अब तो हसैन हक्कानी साहब ने भी मान लिया और व्हाइट हाउस के तर्जुमान ने भी किसी हद तक मान लिया। ये सारी इसकी इंटरसेप्ट की स्टोरी के बाद तो झूठ बड़ा बे, बुरा बेनकाब हुआ है। हक्कानी साहब ने यह कहा है कि ज्यादा से ज्यादा इसे यही समझा जा सकता है कि अगर Imran खान को हटा दिया तो America के ताल्लुकात अच्छे होंगे, ना हटाया तो अच्छे नहीं होंगे। अपने दोस्तों को जिनके पास ताकत है उनके सामने ये बात रखना चाहता हूं कि Pakistan के पास भी हक होना चाहिए, पाकिस्तानियों के पास भी हक होना चाहिए कि वो सच जाने कि उनके आला ऐवानों के अंदर कैसे फैसले होते हैं, उनकी फॉरेन पॉलिसी कौन बनाता है, क्या वोट जिनको वो डालते हैं वो रिप्रेजेंटेटिव बनाता है या कोई और बनाता है।